Hello guys, this is Elitepredators and today we're gonna talk about the era of drone warfare. Drone एक ऐसा वेपन सिस्टम है जो कुछ मिलिट्रीज के लिए शायद सबसे बड़ा हेडेक बना हुआ है, तो कुछ के लिए एक अल्टीमेट ब्लेसिंग। drones बेसिकली एक अनमैन्ड एरियल, ग्राउंड और वाटर व्हीकल हो सकता है। जैसे जैसे चीज़ें इवॉल्व कर रही हैं वैसे वैसे इनके ऑपरेशनल डायमेंशन भी बढ़ते जा रहे हैं। drones का बैटलफील्ड में सबसे पहले इस्तेमाल तो 1849 में ही हो गया था, पर हम आज जो drones देखते हैं उनका सबसे पहला टैक्टिकल ऑपरेशनल प्रोटोटाइप्स इजरायलीज ने बनाया था। ये पिक्चर 1965 का है। यहाँ पे major Shabtai Brill of the Israeli intelligence corps अपने drone को रेडी कर रहे हैं एक मिशन के लिए सुएज कैनाल पे। इसराइल ने ही दुनिया को सबसे पहला टैक्टिकल बैटलफील्ड UAV दिया 1975 में। नाम था टडीरन मास्टर। इजरायलीज ने बहुत इफेक्टिवली इन बैटलफील्ड UAVs को यूज किया against Syrian air defence in 1980s, पर उसके बाद पूरी दुनिया का इंटरेस्ट बैटलफील्ड UAV पे आ गया, पर India इस गेम में कहीं नजर ही नहीं आ रहा था। 2001 में यूएस ने पहली drone किल रजिस्टर की और वहां से शुरू हुआ एक नए तरीके का वॉरफेयर, जिसको इवॉल्व होने में ज़्यादा टाइम नहीं लगा। 2018 में रशियन एयर डिफेंस पे बहुत सारे drones ने एक साथ हमला किया सीरिया में। रशियंस ने काफ़ी drones को जैम और डिस्ट्रॉय कर दिया, पर फिर से एक बार दुनिया एक नए तरीके के वॉरफेयर को देख रही थी और ये अनकन्वेंशनल अटैक एक कन्वेंशनल डॉक्ट्रिन की तरह सामने आया in the war of Armenia and Azerbaijan in 2020। जिस लेवल का प्रिसीजन, इफेक्टिवनेस और डैमेजिंग कैपेबिलिटी अजरबैजान ने दिखाई अपने drone warfare के थ्रू, उसके बाद ये साफ हो गया कि जिसे हम सब फ्यूचर समझ रहे थे वो एक्चुअली present में आ चुका है। लेकिन इस बार India अनप्रिपेयर्ड नहीं था। On 5 December 2020 Indian air force ने अपने Twitter पे कुछ ब्लड पिक्चर्स पोस्ट की। पिक्चर्स क्लियर नहीं थी, लेकिन एक बहुत बड़ा ग्रुप देखा जा सकता था drone का। उसके ऑलमोस्ट एक महीने के बाद indian army ने 15 जनवरी 2021 को लाइव डेमोन्स्ट्रेशन दिया अपनी स्वॉर्म drones कैपेबिलिटीज का। दोनों इंसिडेंट से कुछ चीजें साफ होती हैं। India drone टेक को बहुत सीरियसली ले रहा है और रीसेंट डेमोन्स्ट्रेशन से ये भी साफ होता है कि drones Indian warfare tactic का बहुत इंपॉर्टेंट पार्ट बनने वाले हैं। indian army अपने काउंटर टेररिस्ट ऑपरेशन में काफी टाइम से drone यूज कर रही है। Regular day to day operations में तो drones फौज के काम आते ही हैं, लेकिन LOC और IB पे टेररिस्ट इंसर्जेंसी को ट्रैक करने में drones बहुत बड़ा रोल प्ले करते हैं। विंटर्स में जब पूरे वैली में बर्फ पड़ जाती है तब indian army drones की हेल्प से घुसपैठ का पता लगाती है और कई बार टेररिस्ट को ट्रैक करती है ताकि आगे की कार्रवाई की जा सके। 2015 की सर्जिकल स्ट्राइक जो म्यांमार में हुई थी और 2016 की सर्जिकल स्ट्राइक जो POK में की गई थी, उनमें भी drones का बहुत इंपॉर्टेंट रोल सामने आया है। कुछ ही दिन पहले एक बहुत इंटरेस्टिंग फुटेज सामने आई थी श्रीनगर एनकाउंटर से, जहां पे फोर्सेस सरेंडर की अपील करते हुए एक drone से जिसपे फ्लैशलाइट लगा हुआ है घर की रेकी कर रही थी जिसमें टेररिस्ट छुपे हुए थे। indian army ने आर्मी डे पे 75 drones के साथ अपनी स्वॉर्म drone कैपेबिलिटीज डिस्प्ले की थी और कुछ रिपोर्ट के हिसाब से indian army future में 1000 से ज्यादा स्वॉर्म drones को ऑपरेट करने की कैपेबिलिटी अचीव कर लेगी।
जो ना केवल indian army की टैक्टिकल अवेयरनेस और एज को एनहांस करेंगे, पर आने वाले टाइम में लॉजिस्टिक्स में भी बहुत बड़ा पार्ट प्ले करेंगे और पॉसिबिलिटीज़ को एक्सप्लॉइट करना हम इंडियन से ज़्यादा बेहतर कौन जानता है। indian army की तरह indian air force भी drone डेवलपमेंट कैपेबिलिटीज़ को बहुत सीरियसली परस्यू कर रही है। HAL का कैट्स प्रोजेक्ट India का लॉयल विंगमैन प्रोजेक्ट है, जो कि इस साल एरो India में डिस्प्ले पे था। कैट्स पे मैं एक डिटेल्ड वीडियो अलग से बना दूंगा, बट IAF के लिए drone एक बहुत बड़ा रिलीफ साबित हो सकते हैं। हम सब जानते हैं कैसे हमारी फाइटर स्क्वाड्रन्स डिप्लीट होती जा रही हैं, इंडक्शन बहुत स्लो है और बड़ी एक्विजिशन के लिए बजट नहीं है। तब ये फाइटर drones हमारी एयरफोर्स के लिए एक बेहद चीप और वायबल ऑप्शंस प्रेजेंट करते हैं और IAF इस कॉन्सेप्ट को बिल्कुल भी इग्नोर नहीं कर रही है। indian navy ने भी एक डेडिकेटेड स्क्वाड्रन बना दी है UAV operations के लिए। फिलहाल indian navy इजरायली हेरॉन और अमेरिकन sea guardian drones को यूज कर रही है। इस सीरीज के आने वाले वीडियो में मैं drone warfare कैपेबिलिटीज को डिटेल में कवर करूंगा। I hope आपको वीडियो informative लगा। Thank you. Jai hind.